तो आज हम बनाएँगे मटर और लौकी की सब्ज़ी। आपने मटर और आलू की सब्ज़ी तो बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार आप मटर और लौकी की सब्ज़ी भी बना के देखिए, ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप मटर को रात में भिगोने के लिए रख दिया था। और अब मैंने कुकर में एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है और अब हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून जीरा डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता ले लिया है और एक प्याज, बड़ा प्याज जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है और अब हम इसे थोड़ा गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे प्याज फ्राई हो चुका है तो हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ले लिया, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून जीरा powder, two third table spoon आमचूर पाउडर और टू थर्ड टेबल स्पून हल्दी पाउडर। और अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए 10 से 15 सेकेंड के लिए इसे फ्राई कर लेंगे। और अब ये फ्राई हो चुका है, हम इसमें मटर को डाल देंगे और मैं इसमें वन एंड हाफ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ, हम इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। और अब आप देख सकते हैं ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया है तो हम इसे एक बार और मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक बोल लौकी ले लिया जिसे बड़े पीसेस में कट कर लिया है, हम इसे इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून नमक ले लिया है और वन टेबल स्पून यहाँ पे मैंने बेसन ले लिया, उसे डाल देंगे और हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लो फ्लेम पे वन विसल आने तक हम इसे पका लेंगे। यहाँ पे मैंने लौकी को बड़े बड़े पीसेस में कट किया है क्योंकि हम इसे कुकर में बॉईल करेंगे जिससे कि ये गले ना। और अब वन विसल हो चुके हैं, हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारा मटर और लौकी का सब्जी बिल्कुल तैयार है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।